तो विभागों के बढ़वारे के बाद एक बात तो साफ हो गई है कि मोदी सरकार 2.2 में नमबर 2 की भूमिका जो है वो अमिश्या थी है उनको मोदी ने बड़ी जिम्मेदारी देते हुए ग्री मंत्रा ले दे दिया है अमिश्या के सामने चुनोतियां भी कम नहीं है और कहना चाहिए चुनोतियां भी बड़ी है और जिस तरह से उन्होंने बीजेवी के संगठन को शांदार तरीके से चलाया है उसी तरह से अब उनसे यह उमीद की जा रही है कि वो देश के आंतरिक मसलों को भी सुलजे हुए तरीके से हल उनका निकाल पाएंगे जो मसले हैं देश के सामने अमिश्या की चवी अपने काम में अपना सौफीस दीर देने की रही है ऐसे में उनसे यह उमीद की जा रही है कि वो देश की उन समस्याओं को भी सुलजाने में कामियाब हो जाएंगे जिनका सामना देश सालों से बलकि मुझे कहना चाहिए कई दशकों से जिन समस्याओं ने देश को उलजा कर रखा है बड़ी बहस के बड़े सवाल एक एक करके आपके स्क्रीन पर अब आप देखने वाले हैं इस बड़ी वॉल पर क्यों हम ये बहस लेकर आए तो पहला सवाल तो कुल मिलाकर यही कि क्या शाह करेंगे बीजेपी का हर वादा पूरा जो बीजेपी का कोर एजेंडा है यह संकल पत्र है उसे अमिश्रा पूरा कर पाएं तो जैसा कि शिफ सेना ने का कि पाकिस्तान समस्या का हल कोई निकाल सकता है तो अमिश्रा है तो क्या पाकिस्तान की समस्या का हल भी अमिश्रा निकाल देंगे तुकडे टुकडे गैंग को अब क्या सबूत मिलेगा ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है और आपको प्रदानमंद्री की बात याद हो भी अंगणित से नहीं कैमिस्ट्री से बात बनती है तो क्या अंगणित से नहीं मोधी शाह की कैमिस्ट्री से हल निकलेंगे और आप जानते हैं पहले पार्टी उसके बाद प्रचार और आप कहना चाहिए क्या आप ये दोनों मिलकर चलाए साथ कार कर पाएंगे। प्राइम मिनिस्ट्र मोधी और अमिश्या की जो कैमिस्ट्री है। गुजरात इतना द्रिनता से भारती जनता पार्टी के साथ खड़ा है। उसका श्रे इस जोड़ी को जाता है। पूरे देश में भारती जनता पार्टी दोहजार चोदा में धाई करोन हमारे सदस्य हुआ करते थे। ग्यारा करोन सदसे संक्या नहीं लगा तीधा चार से साड़े चार गुना अधिक वृद्धी करने की सफलता। छे राज्यों में हमारी सरकार हुआ करती थी सोला राज्यों में एंडिये की सरकार है। दूसरी बार जो है जब अब की बार 300 पहली बार जब 272 प्लस का नारा किया दिया तो लोगों को लगा कि असम्मों और जैदी जी बहुत मजाक उड़ा रहे थे। handicquer अबकी बार 300 के पार काई जैदी जी बहुत बहुत बहुंखला जाते थे विकास गुपता जी बहुत विरोथ करते थे लेकिन हमारी समस्य भारती जनसंग के जबाने से जो हमारा हमारी निष्ठा रही है जो हमारे हमारे संकल्प में हमेशा से रहा है वह अनुच्छे 370 और 35 ए है इस बार के भी संकल्पत्र में वह है हम निष्चित तोर पर कश्मीर को भारत का अभिन हिस्सा जिस तरह से होना चाहिए जिसमें बाद आये अलगावादी शक्तियां सतत्व शक्री रहती है प्राकिस्तान प्रायजित आतंकवाद वहां जिस तरह से रक्तरंजित राजनीती करता है उसको खत्म करने के लिए वहां आतंकवाद के समूल लाश का अभियान चल रहा है और आधरनी अमि लिए जिने एक चीज़ कहिए सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास है और हम अभी इसे देख रहे हैं यूंकि इस जो कारिय काल है अभी इनका नामाय आमाल बिल्कुल खाली है इसमें कुछ नहीं लिखावा है समझ गया और नामाय आमाल लिखने के जिम्मेदारी अब तो सब आपको काम करना है जो आपने वाइदे की हैं देश वो आपकी अगनी परिक्षा है इस समय देश के लिखने लेकिन जब परदान मंतिय के इसी इनारे को मैं दो कदम चलके हर्याना में देखता हूं और उमाहा हर्याना सरकार का एक फैसला यहाता है किसाब घर मे यहात पर जाईए और हंगिया तरह हंगिया चेक कीजिए उसमें पक्क्या रहा तो फिर विश्वास इस तरह से जीता जाएगा तो मैं परदान मंतिय जी को धन्यवाद जरूर करूंगा कि परदान मंतिय जी विश्वास जीतने का तरीका अनोका तलाशा है हर्याना सरकार की ठीक है, जहादी साब मैं आगे बढ़ू, पस एक छोटे से कॉमेंट के साथ, अधिती त्यागी का तो काम है सवाल पूछना, सरकार अच्छा काम करेगी, तो अधिती त्यागी उस पर बात करेगी, सरकार बुरा काम करेगी, तो सवाल उठाएगी, क्योंकि अधिती त्यागी समाप करना धारा 370 को समाप करना 351 को समाप करना कस्मिरी पंडितों को जो विस्थापित हो चुके उनको वापस भैली में पहुचाना यही नहीं नकसलवाद का समूलनस्ट करना इस दिसा में पिछली सरकार ने महत्वपूर्ण कदम उठाया है भबिसरी राम मंदिर का निर् समूलनस्ट करना मुझे लग रहा है यह बहुत बड़ी चुनोती है और इन चुनोतियों में खड़े उतरेंगे अमिट साहजी ऐसा हमारा विश्वास है चुकि इसके पहले भी उन्होंने इस प्रकार की बाते गुजरात में की है और वहां से आतंकवाद का समूलनस्ट किय है उसको जड़ से खतम किया है और आज के दिन में जो सबसे इंवेस्टमेंट फ्रेंडली और सबसे फीस्पूल एस्टेट है वह गुजरात रहा है पिछले तस पड़र सालों में तो यह देखते हुए मुझे लग रहा है जो राजना जीजी ने अच्छे काम किये हैं प्रवक्ता स्टूडियो में आकर यह कहें कि पहले क्या हुआ था उसको देखिए क्योंकि अब आपको एक इनिंग्स मिल चुकी अब आप सेकेंड इनिंग्स पे हैं तो आपकी जिम्मेवारी बनती है कि जो जो कमियां खामियां हैं उन सुटियों को ठीक करिये बनिस्पद पिछली सरकारों पे उसका ठीक रपोड़ देखिए एक सेक्ट दूसी चीसे जो सबसे मैं उन बातों को नहीं लूँगा 375 से क्योंकि वह बाते हो चुकी हैं आज ही कि मैं जब नीचे से आपके स्टूडियों में उपर आ रहा था तो रेसेप्शन पर आ रहा था कि फोर्थ कोटर का जीडीपी लोग 5.8% है विच इस दे लोएस्ट इन लास्ट फाइव यह तो मुझे लगता है कि 375 से नॉर्टीस की बात उई तो नॉर्टीस में भी अधि सब भ बाते सुनी हो माइ दसकों ने ज़रूर सुनी होंगी बहुत ध्यान से वह सभी यहस्त की और सब एंकल की बात सुनते हैं हमने अबसे हृब से बार-बार का 100 जो है उसकी पहली मीटिंग की तस्वीरे हैं कई एहम फैसले, बड़े फैसले, कड़े फैसले इस मीटिंग से एक्सपेक्ट किये जा रहे हैं और आप गदादू काई खास में मन लगाता है हमाई साथ बने वे शांतरू ब्रेक से पहले आपकी बात भी हो भाई थी लेकिन बा पहले जोडी देखिये थी अटाल अडवानी जी के बीच में और जो डूो होता है वो पॉलिटिक्स में चलता है जो हम गुजरात के समय से देख रहे हैं और राष्टिय पटल पे उसको 2014 से ब्रखर रूप से देख रहे हैं अमिच शाकु जो काम दिया गया उन्होंने प्र है और होम मिनिस्ट्री होते समय उनके पास आई दी है इंटलिजेंस है तो वो जब भी कोई स्कीमत चाहिए नरसी हो चाहिए 35 वे हो चाहिए 370 हो उसका पूरे देश में क्या रेपरकेशन हो उसको सेंस कर पाएंगा उसकी जो पॉलिटिकल डिलिवरी वो कर पाएंगे तो मेरे खाल से बहुत अच्छा संबल मिला है नरेंद मुदी को अपने कैबिनेट पे बहुत हर किसी की निगाहें रहने वाली हैं और हम आपसे बार-बार कह रहे हैं कि पहले पार्टी आप जानते कि कि अमिश्या ने कैसे बीजेपी का जो संगठन है उस पर काम किया सब से बड़ा मेंबर्शिप द्राईएंग उस पर राईव पारत में अलग अलग राजियों में वह आपने अफ में बताने के लिए काफी कि अमिश्या की जो ज़ुरा नेतिक समझ है संगठन पर पकड़ है क्या वो अब सरकार में भी प्राइम मिनिस्यों मोधी के विजिन को साथकार करने में काम याब हो पाएगी यह अपने अपने सवाल रेक्ट इस पार भी डिसकेशन जा रही है इस अपडेट के साथ इस समय कैबिनिट की अपनी पहली मीटिंग चल रही है आपको और कड़े फैसले आते हैं सामने न्यूस आप तक पहुंचाते रहेंगे खबर पहुंचाते रहेंगे प्रामिनिस्यों की तस्वीरें इस समय आप देख रहे हैं कैसे उन्होंने इस मीटिंग से पहले मातमा गांधी को याद किया सादार पठेल को याद किया कि एकास मैमान पर कारवाई पहली बार हुई वरनाद तुकड़े टुकड़े गैंग जो है वो नेशनल सीक्योरिटी कॉंसिल में मेंबर हुआ नेशनल एडवाईजरी कॉंसिल का सदस्राज करता था आज टुकड़े टुकड़े गैंग के लोगों को दुम दबाकर भागरा कपसे पढ़ र तो ऐसे टुकुड़े टुकुड़े वालों को समय रहते सुधर जाना चाहिए जैदी साब बहुत ध्यान से सुन रहे हैं जवाब देना चाहते हैं नहीं मसला यह है कि अभी टाइम पतरी कान है हमारे जो सर्वोस्त पिजिये नेता हैं हुँ नहीं उन्हें काहा चाहिए वो टुकुड़े टुकुड़े गैं चीफ हैं दस दिन बाद बदल भी द bilang का सबसे बड़े युनाइटर हुई सक्रन की हानके सब्तक का टैरर इसतना नजर आया कि एक महीने के बाद ven शाली सर्वना है सत्ता का टेरर ठील क्योंक्ति यह सब्से बढ़ी चुनोती है आज के धिन वेक्षी है जब आइम पातरीका में कहार इतना तेर। वो आज क्या कह रहा है वह लगबाव है एक मेरा चोटा से सवाल है आप ही जवाब दे दीजिएगा सर। हिंदुस्तान लोकतंत्र है यहां पे जनता की अदालत से बड़ी कोई अदालत है क्या सर। मैं तो सब को सुनना हाता अगर मुझे भी 60 सेकिंड देने बोलने के लिए तो बीच में अगर कोई बोलता है तो मुझे मालूम है यह कलाकारी अब नहीं चलेगी अगर मैं बोलूँगा तो बीच में कोई नहीं बोलेगा और यह कलाकारी होती तो मैं नहीं बोलूँगा अभी कहा इन्होंने के गुजरात के अंदर जब होम मनिश्टर आज में बोलना नहीं चाह रहा था मैंने का उनका नामाय आमाल अभी खाली है ग्रे मंतरी की एसिस से जब वो कुछ करेंगे तो उसके हम पिट्टिक इडिया भी देंगे लेकिन अभी मेरे मित्रे ने कहा कि गुजरा आजकार ऐसा नहीं बता सकता या देश का राजनितिक यह कि गुजरात में कभी आतंग बात था बिल्कुल नहीं था इश्रत जहां कौन थी शांति पत्थ पे चली थी क्या सोहरावुद्दिर कौन था अक्षर दाम अक्षर दाम किया गया था कितने लोग मारे गए अतंग क अगर उस तरह का वहां करके आए हैं दूसरे एक चीज और है अभी उनके उपर और जिम्मेदारियां जो देश उनकी तरफ देख रहा है उन्होंने का किसानों की आमदनी हम दुगनी करेंगे जन 2022 तक कोई और चत्य नहीं है जो यह कह दें किसा मुझे और देजिए उन्हो किस्ताचारियों को मैं जेल के मुहाने तक लेका आया हूँ अब मैं उन्हें जेल में देखेगा अभी आपके कहने निश्चिन कहने से नहीं होगा उन्होंने कहा का सवाल पूछर तो जवाब भी बिलेगा जी सर आप बोलिए नहीं चुकि आप से पूछा जा रहा है क्या पूछा ने करते हैं अपने जब सवाल किया से निराशा नहीं और य wilderness नाहीं यह एक दो तीन तीन आद्मी सवाल करने वाले चोधी एंकर है वो भी सबसे सवाल कर रही है चार सवाल करने वालों का एक आदनी जवाब लेडिए कुम है कोई भी दर्शक बता देगा जैदी साथ जैदी साब एक चोटी से बात बहुत विनम्रता के साथ देखिए मैं उत्तर प्रदेश से आता हूँ, अभी एक चीज इन्होंने बंगाल के बारे में कहीं, मेरे यहाँ एक संबोधन का है, एक मिलने का है, एक सिष्टाचार का है, कोई मुझसे मिलता है, राम राम जी कहता है, मैं भी राम राम जी कहता हूँ, सुन लिजिए, कोई ऐसलाम आलेकुम, ालेकुम, सलाम, आदब, ओ, जैश्री क्रिष्णा, जैश्री किश्टा लेकिन, अगर राम के नाम को, ये राज़ँनते की स्लोगन बना दे, उस बंगाल में जाकर, पर वो नहीं बोल सकते हैं, पर वी मसला है, आपका, राम के नाम को, जब दिलाना चाहोगा इन्होंने खुद कहा उत्तर प्रदेश के मैं गाउं से आता हूं और प्रतेक गाउं में सुबा सुबा लोग मिलते हैं राम राम जी कहते हैं मुझे आस्चर्ज हो रहा है कि चुनाव खतम हुए तीन चार पांच दिन हो गए रिजल्ट भी आ गया सरकार ने सपत भी ले ली अब ममता बनरजी जी कहीं जा रही है और कुछ लोगों ने जैसरी राम कह दिया तो उतर के उधमकी देती है कि देख लेंगे कि क्वैरेस्ट क ने पारन की खतना ही है किस प्रकार के सासन का हनक है सत्ता की हनक किस प्रकार से सता रही है यह एक बेसिक प्रेश्ण है यह जो पाकिस्तान प्रेमी गैंग और यही टुगडे टुगडे गैंग कुछ बोलने को तयार नहीं है अभी वेक्ति की स्वतंतरता नहीं आदेती जैस्री राम पे मुझे लगता है कि देश में किसी को भी आपती नहीं हो सकते हैं लेकिन उसके आड में आप अगर जी करने की राजनीती करने की प्रयास करेंगे मुझे रखते हैं उस बात के अलोचना सभी को करनी चाहिए जैस्री नाम देखे हम लोग न्रॉÓ इंडिया में रहे बच्छपन से जब जब भी किसी से बड़ों से मिले तो राम राम किया बचमंचे किया आज भी नहीं छोड़ा शामतों आज भी नहीं छोड़ा आज भी नहीं छोड़ा लेकिन मैं यही मेरी बड़ी विनमता से यह एक बात कहना चाहता हूं कि पॉलिटिकल पाटी इसको इसको धूमी करन की राजनीती बनाने से परहिस कदम चैंगे बड़ी बिनमत्री उतरती है कहती सबको पहचान उनके चमड़े उधर वादो राजी खाल उधर वादो यह किसको नहीं होनी चाहिए जैश्री राम नहीं कोई राजनीती नहारा लगा नहीं यह को और उसका नुगली तो अपने सववेदानिक दाहित को उल लंगन कर को रहा है बिल्कोल, बिल्कोल, किसी लिए सवाल उठारे शाथ मुझे ज़रा कुछ इंफोमेशन अपने दर्शकों को देनी है, उसके बाद मैं आपको अपको कॉमेंट रखने के लिए पूरा मौका दूँगी, हम बार बार, अम इश्चा के बारे में बात कर रहे हैं, ग्री मंत्राले से उनका जुडाव भी रहा है, 16 साल के उनके सही वो ABBP से भी जुड़े रहे हैं, हेल्थ मिनिस्ट्री उनके पास हुआ करती थी, तो ये वो तुमा मंग क्रेडेंशल हैं उनके, जिनके बिना पर कई लोग ये कह रहा हैं कि शायद अमिश्चा के उत्रादिकारी, जहां त हमारी पिछली जैशी राम माले नारे पे बात हो रही थी, अगर उसे व्यापन इस तरव देखे, पिछले सब्तर साल में कॉंग्रेस ने क्या कहा, कॉंग्रेस ने कहा कि सतना मैं रखूंगे और लेफ्ट को कहा कि सारा जो इंटेलेक्शुलिजम है वो अपने पास रखे, उसमें क्या हुआ भारत को जीन हीन देखना, भारत की सब्वेता को दीन हीन दिखाना, ऐसा एक चलन मन गया, पिछले 5 साल में पहली बार वो जागर होके आया थी, जैनियू में इस तरह के नारे सालों से लगते हैं, पहली बार वो जागर होके आया है, तो जब नया नरेट अब आपको हम बार-बार जेपी नडड़ा का नाम यहां पर दिखा रहें कौन हो सकता है अमिश्या का उत्रादिकारी अगर मैं पार्टी में बात करें भारती जनता पार्टी एक लोगतांत्रिक दले उसकी अपने अध्यक्ष के चयन की समयदानिक प्रक्रिया है यह तो यह गर्व में जो है समाजबादी पार्टी के अध्यक्ष कोई आ गया हो सपा का अध्यक्ष हो गया भारती जनता पार्टी लोकतांत्रिक मुल्यों का पालर करने वाली समयदानिक प्रक्रिया से उत्त्म विप्ति को अध्यक्ष पत्पर ले आएगी हो जाएंगी और नरेंद्रमुदी जी की सेवाएं बंद हो गई हैं दोनों पार्टन पार्सल है समनवे से काम चलता है और जो भी अभी बता रहे थे सुकला जी कि अभी यह लोकतांत्रिक पार्टी है और इसकी प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के अनुकूल अनुसार आप ल पिल्कुल से, शांत में. पोदी जी की और अमिश्या की सरकार हैं. देखना होगा कि इसमें आने वाले समय में बीजेपी आरेसेस की क्या भूमिका हो सकती है. हम उसे देखेंगे. ठीक. देखें, मुझे लगता है कि obvious choice वो ही होगा, जो प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री डिसाइड करेंगे, वो ही भा तंकबाद की कमर तोड़ी आप कहा रहे है, वो रेकॉर्ड और दूसरी तरफ बीजेपी में जो संगठेन का चैलेंज है वो. लेकिंज बारती जेंता पर्णी जीसे आधरनी प्रधान मंत्री जी ने भी कहा कि मैं पहले भारती जेंता पर्णी का कारे करता हूं, फिर प्रधान मंत्री हूँ. तो प्रधान मंत्री जी, आदरनी गरी मंत्री जी, अमिशाह जी, हमारे सारे जो नेता मंडल है, सारे लोग मिलकर हमारे पास पारली अवेंटरी बोर्ड है, हमारे पास एक सूसपस्ट समयधानी सनचना है, उसके अनकूल कभी भी किसी प्रकार का वैक्यूम नहीं होने पार्टी का सतत्विस्तार होता जाएगा, और सुशासन के संदर्व में किस तरह से लोग तांत्री प्रक्रिया से लोग आते हैं, उसका एक उत्तम उधारन जो है, इन पांच वर्ष्व में आप देखेगी, सार उत्तम उधारन की बात आप करें, बस आप से भी मेवानों का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन जाते जाते फ्रेम शुक्ला जी, चैलेंजर एक बार आपको फिर से आप दिला देती हूँ, जो वोटर के भी आपसे एक्सपेक्टेशन है, देश की जनता की एक्सपेक्टेशन है, आर्टिकल 370, घुसपैटियों की समस्या, नकसलियों की समस्या, कश्मी समस्या, पाकिस्तान को कैसे टैकल करना है, ये वो तमाम चैलेंजES जिनके नीदान का इंतजार, जिनके सल्यूशन का इंतजार, इंदुस्तान के 1.3 बिलियन कीपल कर रहे हैं, एक छोड़ से ब्रेक्ट के लिए आपर क्रेजी न्यूज पर खबरे चारी वी बेंगी आपने पसे